आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग देखने जा रहे हैं कंप्यूटर से संबंधित computer software. तो आइए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और जिन साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट्स ज़रूर करिएगा। तो चलिए, आज का पहला प्रश्न है, सॉफ्टवेयर क्या है? है ना, पहला प्रश्न क्या है, सॉफ्टवेयर क्या है? तो पहला ऑप्शन देखेंगे, प्रोग्राम के समुच्चय को सॉफ्टवेयर कहा जाता है। ये भी सही है कि प्रोग्राम के समुच्चय को ही क्या कहा जाता है, सॉफ्टवेयर कहा जाता है। दूसरा देखिएगा, कंप्यूटर द्वारा विशेष कार्य को कराने के लिए बनाए गए प्रोग्राम के समूह को ही क्या कहा जाता है, सॉफ्टवेयर कहा जाता है। ये भी एक परिभाषिक रूप है सॉफ्टवेयर का कि क्या बोला जाता है कि कंप्यूटर द्वारा विशेष कार्य को कराने के लिए, मतलब प्रोग्राम के समूह को भी क्या कहा जाता है, सॉफ्टवेयर कहा जाता है, या प्रोग्राम के समुच्चय को भी क्या कहेंगे हम लोग, सॉफ्टवेयर कहेंगे। अगला देखिएगा, इसमें तीसरा है, कंप्यूटर के अंदर कार्य कर रहे सभी प्रोग्राम जिन्हें हम टच नहीं कर सकते उन्हें भी क्या बोल सकते हैं, सॉफ्टवेयर कहेंगे। तो ये तीनों आंसर आपका सॉफ्टवेयर के अंतर्गत ही है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। अगला देखिएगा, सॉफ्टवेयर का निर्माण किया जाता है। तो सॉफ्टवेयर का निर्माण किया जाता है तो किसके माध्यम से किया जाता है, तो कंप्यूटर हार्डवेयर को निर्देश देने के लिए, कंप्यूटर से विशेष कार्य कराने के लिए। तो दोनों कार्य होता है ऑप्शन नंबर सी। तो सॉफ्टवेयर का निर्माण किस लिए किया जाता है, तो ए और बी दोनों के लिए, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। उसके बाद देखिएगा अगला प्रश्न है, कंप्यूटर के हार्डवेयर के साथ, कंप्यूटर के हार्डवेयर के साथ इंटरफेस प्रदान करता है। तो इंटरफेस प्रदान करने का काम कौन करता है, सॉफ्टवेयर, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न देखिएगा, सॉफ्टवेयर निर्माण करने वाले व्यक्ति को कहा जाता है। तो सॉफ्टवेयर निर्माण करने वाले व्यक्ति को क्या बोलेंगे हम लोग, तो इसे बोलते हैं प्रोग्रामर, क्योंकि प्रोग्राम का समूह क्या है, सॉफ्टवेयर है। इस कारण से प्रोग्राम के समूह को एग्जीक्यूट कर रहा है, इस कारण से क्या कहलाएगा, प्रोग्रामर कहलाता है। ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिएगा, सॉफ्टवेयर निर्माण के प्रारंभिक चरणों में शामिल नहीं है। तो प्रारंभिक चरणों में क्या शामिल नहीं है, तो ये शामिल नहीं होता। कौन कौन शामिल होता है ये देख लेते हैं पहले। एल्गोरिथम बनाना, ये भी सॉफ्टवेयर निर्माण में प्रारंभ में शामिल होता है। दूसरा है फ्लो चार्ट बनाना, ये भी बनाना जरूरी है। सूडो कोड बनाना भी जरूरी है, लेकिन ऑब्जेक्ट कोड बनाना यहाँ पर जरूरी है। तो कौन सा सॉफ्टवेयर निर्माण में शामिल नहीं है प्रारंभिक चरणों में, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका option number D, object code बनाना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, F D L C, F D L C का पूरा नाम क्या है? तो एफ डी एल सी का फुल फॉर्म होता है software, software development life cycle, software development life cycle F D C का फुल फॉर्म होता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला हो जाएगा, सॉफ्टवेयर निर्माण के समय प्रोग्रामर द्वारा निर्देश लिखने और प्रोग्राम बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? तो सॉफ्टवेयर निर्माण के समय प्रोग्राम द्वारा निर्देश लिखने और बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? तो ये कहलाता है आपका कोडिंग कहलाता है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। अगला देखिएगा, software development life cycle, software development life cycle हमें किस बारे में जानकारी देता है? तो ये जानकारी देने का काम करता है किसके बारे में? तो यहाँ से देखिएगा, ये पूरे सॉफ्टवेयर निर्माण के क्रम को प्रदर्शित करता है, ये काम होता है, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। उसके बाद अगला देखिएगा, सॉफ्टवेयर बनाने के पूर्व, सॉफ्टवेयर बनाने के पूर्व रिक्वायरमेंट एनालिसिस अर्थात आवश्यकता विश्लेषण क्यों आवश्यक होता है? तो ऑप्शन देखिएगा, कस्टमर से समस्या के विषय में जानकारी लेने के लिए, ये सही है। दूसरा देखिएगा, कस्टमर के प्रत्येक रिक्वायरमेंट को अच्छे से जानने के लिए, ये भी आपका सही है। तीसरा देखिएगा, सॉफ्टवेयर के भविष्य में क्यों स्कोप है इस पर चर्चा करने के लिए। तो ये तीनों के लिए आवश्यकता विश्लेषण जरूरी होता है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न मिल जाएगा, सॉफ्टवेयर शब्द का प्रयोग करने वाले व्यक्ति का नाम है। तो सॉफ्टवेयर शब्द का प्रयोग करने वाले व्यक्ति का क्या नाम है? तो इस व्यक्ति का नाम है जॉन डब्ल्यू टुके, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न हो जाएगा, निम्नलिखित में से एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन सा है इसमें से? तो सिस्टम सॉफ्टवेयर है विंडोज। अब यहाँ पर जानते हैं कि ये सिस्टम सॉफ्टवेयर होता क्या है। तो सॉफ्टवेयर देखिएगा, ये सॉफ्टवेयर होता है टू टाइप से होता है। पहला आपका जो होता है ये होता है एप्लीकेशन, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। और दूसरा होता है आपका सिस्टम software, ठीक है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता क्या है, जो कंप्यूटर को आवश्यक रूप से, जो प्रारंभिक तौर पे उनकी जो बेसिक कार्य है उनको संपन्न कराने के लिए आवश्यक जो सॉफ्टवेयर है वो कहलाता है सिस्टम सॉफ्टवेयर। और यहाँ पर आप देखिएगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर लिखा हुआ है। ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या काम करता है, तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का काम होता है जो यदि अनिवार्य कार्यों को छोड़कर जो स्पेशल काम, जो आवश्यक काम है, तो आवश्यक कामों को संपन्न करने के लिए, ठीक है, जो विशेष कार्य को संपन्न करने के जिस सॉफ्टवेयर को यूज किया जाता है वो कहलाता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर, सॉरी है ना, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन सा है, तो विंडोज़ है। विंडोज़ अनिवार्य रूप से जरूरी होता है सिस्टम के लिए, जबकि M S Office, Orkut, Photoshop ये अपनी आवश्यकता या विशेष कार्यों के लिए आप कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है, तो यहाँ देखते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर के बिना कंप्यूटर एक बेजुबान मशीन है। मतलब ये सिस्टम सॉफ्टवेयर के बगैर कंप्यूटर कुछ कार्य नहीं कर सकता, क्योंकि सिस्टम का बेसिक अर्थात इसका आत्मा का काम कौन करता है, सॉफ्टवेयर करता है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर ये पहला वाला ऑप्शन आपका सही है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से सिस्टम सॉफ्टवेयर है। सिस्टम सॉफ्टवेयर ये भी बताया था, सिस्टम सॉफ्टवेयर होता क्या है, जो बेसिक आवश्यकता को, कंप्यूटर की जो बेसिक आवश्यकता है उसको कंप्लीट करता है, इसे क्या बोलेंगे, उस सॉफ्टवेयर को सिस्टम सॉफ्टवेयर बोलेंगे। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या था, तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर अभी देखिए जो विशेष कार्य को संपन्न करने के लिए जिस सॉफ्टवेयर का यूज किया जाए वो क्या कहलाता था, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाता था। तो यहाँ देखिएगा कौन कौन सा सही है, तो यहाँ देखिएगा कौन कौन सा देखते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम ये भी सिस्टम सॉफ्टवेयर है, लैंग्वेज प्रोसेसर भी, लिंकर एवं लोडर, डिवाइस ड्राइवर और कंपाइलर, ये सभी आंसर आपका सही है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। अगला देखोगे, निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर वेब पर कार्य करता है? तो वेब पर कार्य करने का काम करता है क्रोम भी करता है वेब पर, यूट्यूब भी करता है और फेसबुक भी करता है। तो उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का नहीं है? तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का कौन सा नहीं है, तो ये देखिएगा, M S Word, Internet Explorer, Bing और याहू। तो कौन कौन सा है, तो कौन कौन सा है इसको अब देखिएगा। तो ये है आपका एम एस वर्ड, ये सॉफ्टवेयर का एम एस माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का। ये देखिएगा, दूसरा देखिएगा इंटरनेट एक्सप्लोरर, ये भी है। और आपका देखिएगा कौन सा वाला है, बिंग भी होना चाहिए, है ना। और बचा कौन सा है, तो देखिएगा डी याहू, ये कौन सा कंपनी का है, तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का ये नहीं है, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर माइक्रोसॉफ्ट का डिफ़ॉल्ट वेब ब्राउज़र सॉफ्टवेयर है? तो डिफ़ॉल्ट वेब ब्राउज़र सॉफ्टवेयर है कौन सा, इंटरनेट एक्सप्लोरर अभी देखे थे, ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। इसमें देखिएगा माइक्रोसॉफ्ट का डिफ़ॉल्ट सर्च इंजन इनमें से कौन सा है, तो इनमें से कौन सा है, तो याद रखिएगा बिंग है, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, ऐसा सॉफ्टवेयर जिनका सोर्स कोड इंटरनेट पर निःशुल्क उपलब्ध होता है, जिसके सोर्स कोड में यूजर बदलाव भी कर सकता है, उसे क्या कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है ओपन सोर्स कहा जाता है। ये ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी सॉफ्टवेयर निर्माता कंपनी नहीं है? तो सॉफ्टवेयर निर्माण कर नहीं करता, ये कौन सा कंपनी है, तो एयरटेल नहीं करता, ये नेटवर्किंग से संबंधित काम करता है। तो कौन कौन सॉफ्टवेयर निर्माता कंपनी है, तो इंफोसिस, टाटा और विप्रो, ये सॉफ्टवेयर निर्माण करने का काम करती है, एयरटेल नहीं करता। अगला देखिएगा, जनरल पर्पस व स्पेशल पर्पस सॉफ्टवेयर के इन प्रकारों को संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? तो जनरल पर्पस और स्पेशल पर्पस सॉफ्टवेयर के समूह को क्या कहा जाता है, तो इसके समूह को कहा जाता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए। अगला प्रश्न देखिएगा, जिप फाइल को आप अन्य शब्द में क्या कह सकते हैं? तो जिप फाइल को आप क्या कह सकते हैं, तो इसे कहा जा सकता है कंप्रेस्ड फाइल के नाम से भी जाना जाता है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा आप अन्य शब्द में कह सकते हैं? तो अन्य शब्द का है ये बोल सकते हैं इसको वेब ब्राउज़र को बोल सकते हैं, वेब ब्राउज़र। सही आंसर हो जाएगा लेडी एडा अगस्ता। और ये थी कौन, तो याद रखिएगा जो कंप्यूटर का पितामह है कौन, चार्ल्स बेबेज। इसकी शिष्या थी कौन, लेडी एडा अगस्ता। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी।
अगला प्रश्न है, विश्व का पहला सॉफ्टवेयर किसके द्वारा लिखा गया? तो विश्व का पहला सॉफ्टवेयर लिखा गया था किसके द्वारा? तो टॉम किलबर्ग के द्वारा। कब लिखा गया? तो 1948 में लिखा गया था, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखिएगा, क्या सत्य है? तो पहला चेक करते हैं, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन और सिस्टम सॉफ्टवेयर का गुण है, मतलब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर सिस्टम सॉफ्टवेयर दोनों का गुण एक साथ जब मिलता है तब ये क्या कहलाता है? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, ये सही है आपका। एंटीवायरस जो कि एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, यह एक एप्लीकेशन एप्लीकेशन है, है ना, मतलब विशेष कार्य के लिए अर्थात वायरस को दूर करने के लिए किया जाता है, ये भी आपका सही है। डिस्क का फॉर्मेट जो कि एक यूटिलिटी है, यह एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है, ये भी सही है। तो सब सही है, मतलब सही ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये क्वेश्चन देखिएगा, इनमें से कौन से सॉफ्टवेयर सिस्टम सॉफ्टवेयर के भाग है? तो सिस्टम सॉफ्टवेयर का भाग कौन होता है? तो सिस्टम सॉफ्टवेयर का भाग होता है ऑपरेटिंग सिस्टम भी होता है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर भी होता है, तो दोनों होता है आवश्यक रूप से। ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, ए और बी दोनों। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद, और लगातार आने वाले एग्जाम की तैयारी करने के लिए और आवश्यक जॉब इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और अपने साथियों को जरूर शेयर करिएगा। धन्यवाद।